दोस्तों स्वागत है आपका इस नए वीडियो लेक्चर में आज हम लोग कुलामसला पढ़ेंगे और यह समझने के कोशिस करेंगे कि कुलामसला क्या होता है कब यह एप्लिकेबल होता है तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखिए कुलामसला दो पॉइंट चार्ज के बीच एप्लिकेबल फोर्स को बताता है तो कुलाम कहते हैं according to कुलाम the value of force between two point charges is applicable only when both the charges Q1 and Q2 must be point charges अब यहां पर यह जो point charge है इसको समझें की कोशिस कीजिए तो कि आप इसको नहीं समझेंगे तो आप वहां पर भी कुलामसला लगा देंगे जहां पर यह point charge नहीं होगा और वो numerical आपका गलत हो जाएगा और maximum numerical इस तरह से ही गलत होते हैं तो आपको ध्यान यह रखना है कि point charge हो तभी कुलामसला apply करिएगा otherwise आपको integration की help लेनी ही पड़ेगी तो मैं आपको समझा दू कि point charge क्या होता है तो point जैसे हम जानते है point बनाते हैं हम लोग यह point तो यह point की जो size है इसकी size लगभग जीर होने चाहिए मतलब इसमें लंबाई चौड़ाई कुछ आई नहीं होना चाहिए तो पूरा charge एक point पर यानि एक छोटी सी जगा पर concentrated होना चाहिए तब ही कुलामसला applicable होगा तो मैं जितने भी आपको example बताऊंगा अभी वो सब point charge है उसके बाद अगले वीडियो में मैं आपको ऐसे numerical भी बताऊंगा जिसमें point charge नहीं होगा तब कैसे कुलामसला apply करते है चलिए पहली बात तो यह point charge मानते होई लगाते है अब दिखिए कु और यहां से सुनिएगा दो चार्ज के बीच एक force act करता है और यह जो force होता है वो या तो इन दोनों charge को REPL करता है یا attract करता है सिफ दो possibility है अगर force लगेगा तो यह तो REPL करेगा या तो इसको attract करेगा तो दोनों charge एक दूसरे की move करेंगे तो attract होंगे एक दूसरे से दूर हटेंगे तो REPL होंगे अब मैं यहां पर आपसे क्या बहुत खास कहने वाला हूं वो सुनिएगा अगर बोत दा चार्ज दोनों चार्ज पॉस्टिव है या दोनों चार्ज नेगेटिव है जान दीजीगा इस पर अगर दोनों चार्ज पॉस्टिव है या दोनों चार्ज नेगेटिव है तो वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे रिपेल क अवी तोसे फोर्स दूर लगेगा कौन से चार्ज से दूर हटेगा इस वाले से और यह वाला चार्ज भी इस वाले चार्ज से दूर हटेगा अवी तो पहली बात तो यह कि यह जो फोर्स है यह वाला यह इधर जो लग रहा है यह और यह जो इधर लग रहा है यह दोनों फो इस दोनों जब negative होंगे similar charges repel each other यानि एक ही प्रकार के charge एक दूसरे को प्रतिकर्शित करते हैं तो यह वाला जो charge है Q2 यह भी minus है इसे force इदर लगेगा अभी कितना force लगेगा इसमें मत चाहिए इसमें important direction है formula से कुछ होने वाला है नहीं और यह इधर रटेगा आप देख रह है कारण समय रहे होंगे यह charge और यह चार्ज दोनों सेम नेचर के है पॉस्टिव रिपेल होंगे और यह भी दोनों negative है तो रिपेल होंगे अगर एक positive एक negative है तो attraction force लगेगा अब attraction का मतलब यह है कि दोनों की बीच की distance decrease करेगी यानि यह चलेगा इधर इसकी और और यह चलेगा इधर दूसरे वाले चार्ज की और मतलब बहुत दर चार्जेश विल्मूग तो उनकी बीच की दूरी यहां पर कम होगी तो माले जी इस पर अगर देखे हैं तो बताइए आप force किदर लगेगा आप है यह प्लस है तो यह दोनों चार्ज यह वाला चार्ज मूब करेगा इधर और यह वाला चार्ज मूब करेगा इधर तो आपको ध्यान यह रखना है कि यह जो आप लोग एरो बनाते हैं इसे कुछ बच्चे क्या करते हैं अट्रैक्शन का बनाना है तो वो क्या करते हैं य मैं यहाद अइसे में तो यह गलत हो जाएगा क्योंकि जिस चार्ज के ओपर फोर्स लगना है आप उसके उपर him रखनी होगी का तो यह पर फोर्स बताना नहीं तो इस पर रखो ना कि यहां कहीं बीच में एधर उन्हाप घलत हो जाएगा तो यह direction मैंने समझाने के कोशिस की अब मैं आपको एक बहुत खास पार बताता हूँ जैसे आप जानते हैं Newton's third ला है जैसे आपके book में लिखा हुआ है यहां लिखा हुआ है F1 यहां लिखा हुआ है F2 अब यह F1 और यह F2 बच्चों को करता है बहुत confused अब वो confusion क्या है जैसे कहा जाएं कि F1 और F2 में कौन बड़ा होगा तो इसमें बच्चे confused होते हैं कि F1 बड़ा होगा जैसे मैं आपको example के लिए बोलता हूँ यह 10 कुलाम है यह 8 कुलाम है अब बताएं कौन सा force जादा है F1 जादा है या F2 जादा है तो कुछ बच्चे कहते हैं कि सर जो जादा चार्ज है वो जादा force अप्लाई करेगा कुछ कहते हैं सर जो कम है वो जादा force अप्लाई करेगा तो इस तरह से इसमें misconception बन जाता है तो उसको दूर करने के लिए मैं आपसे सिर्फ इतना बोलूँगा कि आपने element में newton's third ला पढ़ा है अब newton's third ला ये कहता है ये तो है ने कि वो किवल mechanics में लगिए वो तो universal है तो उसका सीधा से statement है पहला charge दूसरे पर जितना force लगाता है यानि action उतना ही दूसरा charge पहले पर force लगाता है यानि reaction यानि ये force मैं अब कभी भी f1 suffix ये one suffix नहीं लगाऊंगा और ये f2 suffix नहीं लगाऊंगा तो कि मैंने आपको समझा दिया according to newton's action and reaction ला one will apply equal force in magnitude and opposite in direction यानि देखिए धान दीचे direction तो opposite है ना इस पर direction पाए है इस परदाए है direction opposite है जो कि वहां का rule था follow रहा है लेकिन खास बात है both will have same magnitude यानि f1 और f2 दोनों equal होंगे और ये cable यहां पर ही नहीं इन सब में जितने में आप लगा रहा है फोर्स सब में फोर्स equal होगा तो अब मैं जब वो equal है तो मैं f1 f2 लगा कर आपको confuse क्यों करूं तो यहां पर मैं यह लिखूंगा cable f force है और ऐसे में यहां पर भी लिखूंगा यह force cable f है आपको बात समझ में आ रहे होगी कि force हमें से हम लोग को सेम लिखना है ऐसे ही यह वाला force भी f है यह भी f है यह भी f है और ऐसे यह भी f है सब f है सब force equal है यह वाला force भी f है अब दिखिए धान दीजिए मैंने यह समझाने कोशिज की है कि direction को कैसे समझेंगे force का magnitude equal होगा कोई कम ज्यादा नहीं होगा कारण म मैंने आपको बता दिया अब आते हैं statement के statement है कि जो force का magnitude होगा मौड वो दोनों charge के magnitude के product के directly proportional होगा अब यहां मैं कहना क्या चारा हूं उस पर ध्यान दीजिए कि वन अगर plus है या है दोनों case में आप मौड लेंगे तो प्लस ही आएगा और Q2 भी ऐसा ही प्लस आएगा तो हम दो कभी भी charge को माइनस नहीं लिखेंगे हमें सब प्लस लिखेंगे और यह जो force होगा वो दोनों charge के बीच की जो distance है यह आर उसके square के reciprocal के directly proportional होगा और जब आप इन दोनों को कभ माइन करेंगे तो अब आप जाना है Q1 Q2 जो मौड है वो प्लस है तो मैं मौड हटा दे रहा हूँ समझाने के लिए आपको यह समझा रहा है यहां मैंने लिखा था अब मैं इसको हटा दे रहा हूँ अब मैंने यहां लिखा है Q1 यह लिखा है Q2 यह दोनों हम इसा positive होंगे तो अगर minus भी हो तो अब भी आप प्लस लिखिएगा upon R square और जैसे यह proportionality हटेगी एक constant आएगा 1 upon 4 by epsilon 0 यहां पर अगर air medium है तो और यह medium एर ना होकर कुछ और हो तो अब एक dielectric constant भी आएगा और वो dielectric constant क्या होगा यह मैं आपको ब देखिए घ्यान दीजिएगा जैसे मालेजी दोनों charge के बीच के जो medium है वो air ना होकर कोई और medium है तो हर medium का एक dielectric constant होता है पर्टिकुलर numerical value रखेगा यह एफसलर नॉट यहां पर डाइलेक्ट एफसलर नॉट यहां पर air की पर्मिटिविटी है और के medium का dielectric constant है अब के की वैलू जाने लिजिए air के लिए k की value 1 होती है water के लिए 81 होती है यह आपको याद निकलना है आपको मैं एक data बता रहा हूँ दो तिन values और किसी metallic medium का k जो है infinite होता है तो आप देख रहा है k की value कभी भी एक से कम नहीं हो k will always be greater than 1 और अगर k एक से बड़ा है और यहां पर आप एक से बड़े नंबर से divide कर रहा है तो पक्का अब जो यह force आएगा वो air वाले respect में थोड़ा कम आएगा तो अगर आपसे पूछा जाता है कि medium के आने से force पर क्या effect पड़ता है तो उसका आप सीधा sensor लिखेंगे force decrease कर जाता है तो यह था आज का video thanks for watching please like subscribe and share and also you can comment your question in the comment box thanks for watching